जय हनुमान ग्यान गुण सागर जय कभीश दिय दोकाउ जागर राम चूत अदलत भलकावा अंचन पुर्थ पवन सुत नावा महावीर बेक्रम बजरंगी कुमत निवार सुमत कैसंगे अंचन वरन विराज सुवे साखानन पुंदल पुंचित केसा सब का ये जोसे सुक्ष्मरूपदर सियह दिखावा विक्तरूपदर लंक जनावा भीमरूपदर असुर सभादे राम चन्र के खाज सभादे लाई सजीमन लखन जियाए श्री रगपीर हरश गुर लाए रगबत की दी बहुत बढ़ाए तुम मंपिये वरत सम भाई सहस्त्र बदन तुमरो यश्कावे असकई श्री पदिकंठ लगावे सनकादिक ब्रह्माद मुनीसा नारद सारद सैते इसा यमक बेरत काल जहाते खवितो मिद कैसके कहाते दुमोपकाल सुधीवै की नाडाम मिला राज बद दीरा पमरो मंतुर पीशन माना लंकेश्वर भैसम जग जाना युग सहस्त्र योजन परवानू लीलो ताई मदुर पर जाना दुर्गम काज जगत के जेते सुगम अनुकर तुमरे पापा राम दुआरे तुम रखवारे हो तना आग्या बिन पैसारे सब सुकल है तुमारी शर्णा तुम रख्षक्ला हूँ तो डर्ना आपन तेज समारो आपै तीन हुलो कहाक देखापै भूत पिशाचन गट नहीं आवै महावीर जब नाम सुनावे ना सै रूग हरै सब पीरा जबत निरंतर हनमत बीरा संकट से हनमाल चुडावे मन कम बचन ध्यान जो लावे सब पर राम तक स्वी राजा दिन के काज सकल तुम साजा और मनूरत जो कोई लावे सोईयम जीवन बरपावे चारो युग पर ताप तुमारा है मरसिद जगत उजियारा साज संद के तुम रखवारे असर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिध नवनर के राता अस्वर धीन जान की माता रामर सायन कुम्रे कासा सदा रहो रगपत के रासा तुम्रे भजन राम कौपा मैं जनम जनम के दुखत सिरा मैं अंत काल रगवर कुर जाई जहां जनम हर भगत काई और देवता चतना धरई हनुमत से ही सर्व सुक करई संकड कटे मिटे जब कीरा जो सुम्रे हनुमत वलवीरा जै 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 हनुमान कुसाई फिरवा करो गुर जेवं गिनाई जो सत्वार पाट कर कोई जूटे वन्नि महासकोई जोया खड हनुमान चालिसा वोई सित सासी गोरी सा तुर्जी गास सखा हर चे रा कीजे ना तिर जै महडे रा कीजे ना तिर जै महडे रा कीजे ना तिह लै महडे रा कीजे ना तिह लै महडे रा पवन तन संकट हरन मंगल मूरतिरू कीजे ना तिर जै महडे रा कीजे ना तिह लै महडे रा और अंत में हनमान जी से प्रात्ना रहे कि ये बल बुद्धी विद्जिशा दे करके और क्लेश वृकारों से मेरी सफाई करके चले मत जाना मुझे छोड करके मत जाना चौबिस घंटे मेरे सात रहो कैसे रहो कीजे ना तिह ड़्यमहडे रा और फिर बताया कैसे रहो ये भी बताया फिर हलमान जी को याद नहीं किया है पवन पुत्र को याद नहीं हम और आप भी रोज पवन पुत्र को ही याद करें पवन तने संकट हरन हम और आप रोज इतना राज याद रखें कि हमारा सब का शरीर पांस तत्तों से बना है धर्ती, आकाश, अगनी, जल और वायू इन पांस तत्तों से शरीर नहीं पूरी स्रिश्टी की रचना हुई है और हमारे आपके शरीर में सब रहे केवर डॉक्टर जब इतना डेकलेयर करता है कि वायू तक तो ने शरीर का साथ छोड़ दिया है सांस ने शरीर में आना जाना बंद कर दिया है फिर आप कितने सुन्दर हो कितने युवान हो कितने तंदृस्त हो कितने धनवान हो कितने गुणवान हो कितने बड़े भक्त हो उस शरीर की कीमत दो कोड़े की हो जाती है अपनी कमाई से बनाए अपने ही घर में अपने परिवार के लोग बिना वायू के शरीर को दो-चार घंटे भी रखने को तैयार नहीं होते हैं शरीर बूढ़ा हो जाए, जरजर हो जाए, कौमा में चला जाए सालों साल पढ़ा रहे अगर शरीर में सांस चल रही है तो डॉक्टर परिवार सब सेवा कर रहे होते हैं इसलिए रोज याद रखें कि हमारे आपके शरीर की कीमत है तो किवल वायू तक तो से है प्रभु जीवन जीने के लिए तो भगवान भी चाहिए भगवान चाहिए कि नहीं चाहिए सबको चाहिए भगवान और हर्मान जी भगवान नहीं है हर्मान जी कौन है राम दुवारे तुम रखवारे तो तनहा क्या मिनु पैसारे इसलिए हर्मान जी से प्रारता करें प्रभु जीवन जीने के लिए भगवान चाहिए लेकिन भगवान तक हमारी पहुँच नहीं है क्योंकि ना तो जीवन में मेरे पवित्रता है ना भक्ती है आपकी पहुँच वहां तक है क्योंकि राम दुवारे तुमर खवारे होतना आग्या बिनपैसारे इसलिए आप अकेले मताना फिर राम लखन सीता सहिता बाबा मेरे बाबा, मेरे बाबा मेरे राम लखवान दानकी के साथ निवास करों और जहां भगवान का वास होता है जहां भगवान बिठाए जाते उस जिगव कहा जाता है भगवानका मंदिर है हमारे आपके घर में सबके ड्राइंग रूम, डाइनिंग रूम, बेड रूम, सारे रूम होते हैं उसमें एक जगह ऐसी होती है जहां हम भगवान को बिठाते हैं और बोलते हैं यह हमारा मंदिर है जहां भगवान का वास होता है उस जगे को भगवान का मंदिर कहा जाता है जैसे ये बत्रा फार्म हाउस का एक हॉल है लेकिन उसी हॉल में हमने भगवान को बिठाया अब ये जगे भगवान का मंदिर बन दी है मंदिर है तो ही हम सब नीचे बैठें जमीन में आप ऐसे किसी पार्टी में आओ आपको कहा जाए जमीने बैट जाओ ता बैठोगे मंदिर उसे कहते हैं जहां मन के अंदर परम शांती की प्राप्ती हो उसका नाम मंदिर और मंदिर की खासियत ये होती है कि मंदिर में कोई भी कितना ही परिशान वक्ति आए कि जाए उसके भी मन को शान्ती मिलती है तो श्री हनमान जी से रोज प्रारता करें मेरे शरीर को भी आप भगवान का चलता फिरता मंदिर बना दो जहां राम लक्श्मन जानकी के साथ आप लिवास करोगा, ताकि मेरा शरीर भगवान का मंदिर बन जाये तो मुझे मेरे मन को मुझे शरीर को मेरे जीवन को शान्ती मिलेगी, और किवल मुझे ही शान्ती न मिले इन 24 घंटे में मैं जिस से मिलूँ या मुझसे जो कोई मिले उसके भी मन को मैं परमशान्ती दे सकूँ ऐसा मेरा जीवन बना दो मेरे मन कर्म वचन से कभी किसी का बुरा सोचू ही नहीं ऐसा मेरा दिव जीवन आप मेरे हिर्दय में राम लक्ष्मन जानकी के साथ निवास करके बना दो अश्विर गाईए राम लक्ष्मन जानकी जै बोलो हनुमान की ताली जोर से बुझा के राम लक्ष्मन जानकी जै बोलो हनुमान की बोलो हनुमान की जै बोलो हनुमान की